Welcome friends, इस वीडियो में सूफी आंदोलन से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। साथ में आप लोग को बता दें कि आप लोग Telegram group join कर लीजिएगा, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, ताकि आपको हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन टेलीग्राम से भी मिलता रहे। जो चैनल पर नए आए हैं, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथ में जो आपके और भी वीडियो अपलोड किए गए हैं Lucent के, History में प्राचीन भारत लोड कर दिया गया है पूरे, और जो मध्यकालीन भारत है उसको भी पूरा अपलोड कर दिया गया है, और जो मॉडर्न है लगभग कंप्लीट होने वाला है। तो एक तरीके से पूरा जो History अपलोड कर दिया गया है, तो आप लोग जो है प्ले लिस्ट में जाके History जरूर देखिएगा, ठीक है। और आप लोग कमेंट करके भी बताइएगा कि आपको वीडियो कैसे लगा। आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, सूफी शब्द की उत्पत्ति के संबंध में सर्वाधिक मान्यता प्राप्त मत है। तो कौन सा आप मत जो है सर्वाधिक मान्यता प्राप्त है? तो देख लीजिए, सूफ ऊन शब्द से हुई क्योंकि सूफी ऊनी कंबल या लबादा ओढ़ते थे, तो ये सही बात है। उसके बाद है सफ़ा, पवित्रता शुद्धता शब्द से हुई क्योंकि सूफियों के दिल, आत्मा, विचार वे कृत पवित्र और शुद्ध होते थे, ऐसा कुछ भी नहीं, गलत है ये, ठीक है। सूफ को बोलते हैं मंडली शब्द से हुई क्योंकि इन सूफियों का व्यवहार पैगंबर से जुड़ी हुई मंडली के लोगों के समान थी, ये भी गलत है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। जो सूफ है उसका मतलब ऊन होता है, शब्द से हुई क्योंकि सूफी ऊनी कंबल या लबाद लबादा ओढ़ते थे, इसीलिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूफियों के बारे में क्या असत्य है, सूफियों के बारे में क्या गलत है? तो देख लीजिए, उन्होंने उलेमा को चुनौती देते हुए उनके महत्व को नकारा, तो सही बात है। उन्होंने जो उलेमा थे उसके महत्व को नकार दिया और उन्हें चुनौती भी दिया। इनका विश्वास था कि ईश्वर की प्राप्ति प्रेम और संगीत से की जा सकती है, तो ये भी आपकी सही है। सूफी लोग गुरु को अधिक महत्व देते थे, तो ये भी सही बात है। जो सूफी लोग थे गुरु को अधिक महत्व देते थे। डी नंबर है, इनकी विचारधारा कट्टरपंथी होती थी, ऐसा कुछ नहीं है, भाईचारा इनकी विचारधारा होती थी, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, डी गलत है, ठीक है। इस क्वेश्चन देखिए, निम्न में से किसे हिंदी खड़ी बोली का जनक कहा जाता है? तो किसे बोला जाता है? अमीर खुसरो को। किसे बोला जाता है? अमीर खुसरो को। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, कि सूफी संत ने खुद को अनलहक मैं ईश्वर हूँ अद्वैत मत के अहम ब्रह्म अस्मि मैं ब्रह्मा हूँ के समान घोषित किया, जिस कारण उसे फांसी पर लटका दिया गया। तो किसे फांसी पर लटका दिया गया था? मंसूर अल हज्जाज को। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। वह सूफी संत कौन था जो यह मानता था कि भक्ति संगीत ईश्वर के निकट पहुंचने का मार्ग है, तो कौन मानता था? तो मोइनुद्दीन चिश्ती, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया? तो भारत में चिश्ती सिलसिले को किसने स्थापित किया था? तो शेख मोइनुद्दीन चिश्ती ने। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सूफी सिलसिला मूलतः संबंधित है, किससे संबंधित है? तो जो सूफी सिलसिला है मूलतः संबंधित है इस्लाम धर्म से, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। इस्लामी रहस्यवादी आंदोलन को कहा जाता है, क्या बोला जाता है? तो सूफी आंदोलन बोला जाता है, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, सूची एक को सूची दो के साथ आपको सम्मिलित करना है, तो सम्मिलित कर लीजिए। एक साइड दिया गया है सूफी सिलसिला और एक साइड दिया गया है उसके संस्थापक। तो, तो सुहरावर्दी के संस्थापक कौन है? तो शेख बहाउद्दीन जकारिया, एकदम सही बात है। फिरदौसिया, जो फिरदौसी सिलसिला है इसके संस्थापक कौन है? तो बदरुद्दीन समरकंदी, ये भी सही है। और जो कादरी सिलसिला है इसके संस्थापक कौन है? मोहम्मद गौस गिलानी, तो ये भी सही है। नक्शबंदी ख्वाजा बकी बिल्लाह इसके संस्थापक हैं, तो ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर आपका ए हो जाएगा, सभी सम्मिलित हैं। ठीक है, नेक्स्ट, भारत में किस सूफी सिलसिले को सर्वाधिक लोकप्रियता मिली? तो भारत में किस सिलसिले को सर्वाधिक लोकप्रियता मिली थी? तो चिश्ती सिलसिले को सर्वाधिक लोकप्रियता मिली थी, तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिरदौसी सिलसिले के सर्वप्रथम सूफी थे, तो कौन थे? तो सफ़ुद्दीन अहमद इबन मखदूम याहिया मनेरी थे। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, इनका नाम बहुत बड़ा है, इसे देख लीजिए, सफ़ुद्दीन अहमद इबन मखदूम याहिया मनेरी, तो आप लोग याद रखिएगा मखदूम याहिया मनेरी। ठीक है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि दारा शिकोह ने किस सूफी सिलसिले को अपनाया था? दारा शिकोह, ये दारा शिकोह कौन थे? तो शाहजहाँ के बड़ा बेटा थे। ठीक है, तो शाहजहाँ कौन थे भाई? तो शाहजहाँ मुगल बादशाह थे। तो देख लीजिए, दारा शिकोह ने किस सूफी सिलसिले को अपनाया था? तो किसे अपनाया था? कादरी, कादरी को। ठीक है, डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित को सम्मिलित करें। निम्नलिखित को सम्मिलित करना है तो सम्मिलित कर लीजिए। तो देख लीजिए, सूची एक को सूची दो के साथ सम्मिलित करना है। तो एक साइड दिया गया है पीर, शेख और मुर्शिद, तो गुरु या मार्गदर्शक होता था पीर, शेख, मुर्शिद, ठीक है। उसके बाद देखिए मुरीद। मुरीद कौन होता था? जो मुरीद था वह शिष्य था, ठीक है। मुरीद को क्या बोलते थे? शिष्य बोलते थे। उसके बाद है खलीफा। खलीफा को क्या बोलते थे? सूफी मत का अनुपालक, सूफी मत का अनुपालक बोलते थे। उसके बाद जो खानका, जो खानका का मतलब क्या होता है? सूफी संतों का निवास स्थान को बोलते हैं खानका, ठीक है, याद रखिएगा, सूफी संतों का निवास स्थान को बोलते हैं खानका। तो सी सॉरी डी का तीन हो जाएगा, ठीक है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देख लीजिए, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। कभी कभी आपसे सिर्फ एग्जाम में पूछ देगा कि खानका क्या है, एक खानका क्या है, तो खानका एक मंदिर है, निवास स्थान है, जो भी उसका पूछना होगा तो आपको याद रखना है जो खानका है सूफी संतों का निवास स्थल है, याद रखिएगा, ठीक है। नेक्स्ट, निम्नलिखित में कौन चिश्ती सिलसिला का नहीं है? इसमें से कौन जो है चिश्ती सिलसिला का नहीं है? तो देख लीजिए, कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी चिश्ती सिलसिला का है, शेख हमीदुद्दीन नागौरी भी है, बाबा फरीद भी हैं, जबकि शेख बहाउद्दीन जकारिया जो हैं वो वो चिश्ती सिलसिले से संबंधित नहीं है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, चिश्ती सिलसिले के किस सूफी को चराग ए देहलवी दिल्ली का दीपक कहा जाता है? तो किसे बोला जाता है? शेख नसरुद्दीन को। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में किस सुल्तान से निजामुद्दीन औलिया ने भेंट करने से इनकार कर दिया? तो गयासुद्दीन तुगलक से। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित सूफी सिलसिलों या संप्रदायों में कौन संगीत के विरुद्ध था? तो नक्शबंदी सिलसिला। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दारा शिकोह ने किस शीर्षक से उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया था? तो सिर ए अकबर के नाम से। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सूफी थे? निम्नलिखित में से कौन सूफी थे? तो देख लीजिए, रहीम, ये रहीम सूफी नहीं है, निजामुद्दीन औलिया सूफी हैं, मोइनुद्दीन चिश्ती भी आपके सूफी हैं, जबकि रस खान आपके सूफी नहीं हैं। तो क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा? दो और तीन, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सूफिया कलाम जो एक प्रकार का भक्ति संगीत है, विशेषता है, तो आपको याद रखना है कश्मीर की विशेषता है। बी इसकी राइट आंसर हो जाएगी। सूफी संत ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती किसके शासनकाल में राजस्थान आए? तो किसके शासनकाल में राजस्थान आए थे? पृथ्वीराज चौहान के शासनकाल में। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, प्रसिद्ध सूफी सलीम चिश्ती रहते थे, कहाँ रहते थे? फतेहपुर सीकरी में रहते थे। कहाँ पर? फतेहपुर सीकरी में। फतेहपुर सीकरी किस राज्य में है? उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, वहद उल सुहुद भारत के द्वैतवाद जैसा सिद्धांत का समर्थन सूफी, जिसे मुजहिद धर्म सुधारक भी कहा जाता है और जिसे मुगल बादशाह ने इस आरोप पर गिरफ्तार कर लिया कि वो पाखंडी हैं और यह दावा करते हैं कि आध्यात्मिक क्षेत्रों में प्रथम तीन खलीफाओं से भी आगे हैं, तो वह कौन थे? आपको याद रखना है शेख अहमद फारूक सरहिंदी। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मध्यकालीन सूफियों में सबसे धनी सूफी कौन थे? सबसे धनी सूफी कौन थे? तो आपको याद रखना है शेख बहाउद्दीन जकारिया थे। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, किस सूफी को बख्तियार काकी भागवान रोटियों वाला कहा गया है? किस सूफी संत, किस सूफी को बख्तियार काकी कहा गया है? तो किसे बोला गया है? ख्वाजा कुतुबुद्दीन को। ठीक है, ख्वाजा कुतुबुद्दीन को। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस सूफी संत को सुल्तान ए तारिकीन सन्यासियों के सुल्तान की उपाधि मिली है? तो किसे मिली है? शेख हमीदुद्दीन नागौरी को। शेख हमीदुद्दीन नागौरी को। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है शेख फरीदुद्दीन मसूद गंज ए शकर, इसे बोलते हैं शेख फरीद या बाबा फरीद की गतिविधियां का क्षेत्र था, तो कौन सा क्षेत्र था? हासी एवं अजोधन था। ठीक है, हासी एवं अजोधन था। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, काव्य अभिव्यक्ति के रूप में उर्दू का प्रयोग करने वाला पहला लेखक था, तो अमीर खुसरो था। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किसी सूफी को महबूब ए इलाही, अल्लाह के प्रिय कहा जाता है, तो आपको याद रखना है शेख निज़ामुद्दीन औलिया को। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस सूफी संत ने कहा था हनोज दिल्ली दूर अस्त, अभी दिल्ली दूर है? यह कथन किसके द्वारा बोला गया था? तो शेख निज़ामुद्दीन औलिया के द्वारा यह कथन बोला गया था। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दक्षिणी भारत में चिश्ती सिलसिले की नींव रखने वाला कौन था? शेख बुरहानुद्दीन गरीब था। ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मिराज उल आशिकीन उर्दू शायरी की पहली किताब के सूफी रचयिता कौन है? तो कौन है?
सैयद मोहम्मद गेसुदराज, उसके बाद बंदा नवाज। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, अकबर जिस सूफी संत का बड़ा आदर करता था और जिसके आशीर्वाद से शाहजादा सलीम जहांगीर का जन्म हुआ, वह था, वह कौन था? तो शेख सलीम चिश्ती था। कौन था? शेख सलीम चिश्ती। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, चिश्ती सिलसिले एवं सुहरावर्दी सिलसिले में तुलना के संदर्भ में क्या सही है? क्या आपके सही है? तो देख लीजिए इसमें क्या सही है। चिश्ती समा संगीत सभा एवं रक्स नृत्य में विश्वास करते थे, जबकि सुहरावर्दी नहीं करते थे, तो ये भी सही है, ठीक है। उसके बाद है, चिश्ती राजकीय संरक्षण व धन संचय में विश्वास नहीं करते थे, जबकि सुहरावर्दी करते थे, ये भी सही है। उसके बाद देखिए, चिश्ती राजनीतिक पचड़े से दूर रहते थे, जबकि सुहरावर्दी राजनीतिक मसले में पर्याप्त दिलचस्पी रखते थे। साथ में इन्होंने तो यहाँ तक जो पद होता है उसे भी ग्रहण किया था सुहरावर्दी सिलसिले के लोगों ने। चिश्ती हिंदू वे मुस्लिम दोनों समाज में लोकप्रिय हुआ, जबकि सुहरावर्दी केवल मुस्लिम समाज में। एकदम सही बात है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? देख लीजिए, सारे आपके सही थे, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दिल्ली सल्तनत के सुल्तान इल्तुतमिश ने किसे शेख उल इस्लाम की उपाधि दी? तो किसे दी थी? शेख बहाउद्दीन जकारिया को। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किस सूफी सिलसिले की गतिविधियों का मुख्य केंद्र बिहार था? तो किसका था? फिरदौसिया का। किसका था? फिरदौसी का। तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सफ़ुद्दीन अहमद इबन मखदूम याह्या मनरी का कार्य क्षेत्र था, कहाँ पर इसका कार्य क्षेत्र था? तो बिहार शरीफ में था। बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, फारसी में रचित मजमा उल बहरैन, दो समुद्रों का संगम, सूफी मत वे हिंदू मत का तुलनात्मक वर्णन का रचयिता कौन है? तो इसका रचयिता कौन था? दारा शिकोह था। आपको बता चुके हैं दारा शिकोह कौन था? शाहजहाँ का बड़ा पुत्र था, जो बहुत विद्वान भी था।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसने संस्कृत के पंडितों की सहायता से भगवत गीता एवं योग वशिष्ठ का अनुवाद फारसी में किया? तो किसने कराया था? दारा शिकोह ने। सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। किस सूफी सिलसिले के अनुयायी आध्यात्मिक तत्वों के संबंध में तरह तरह के नक्शे बनाते थे और उसे रंगों से भरते थे? तो नक्शबंदी सिलसिले के अनुयायी, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। मुगल बादशाह औरंगजेब को किस सूफी सिलसिले में दिल दिलचस्पी थी और उसे अपनाया भी? तो आपको याद रखना है नक्शबंदी सिलसिले में, ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में किसे शेख उल हिंद की पदवी प्रदान की गई? तो किसे प्रदान की गई थी? शेख सलीम चिश्ती को। शेख सलीम चिश्ती को। डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जो बीपीएससी क्वेश्चन पूछता है बहुत विवादित क्वेश्चन पूछता है, ठीक है, इसके कारण क्या होता है कभी कभी वीडियो रिकॉर्ड करने में बहुत टाइम लग जाता है इसका आंसर चेक करने में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित युग्मों में से गलत युग्म को पहचानिए। निम्नलिखित युग्मों में से गलत युग्म को आपको पहचानना है तो पहचान कीजिए। चिश्ती दिल्ली और दोआब के क्षेत्र में इसका विस्तार था, सही बात है। सुहरावर्दी सिंध में, औलिया मध्य प्रदेश में, ये गलत है। और फिरदौसी बिहार में, तो ये सही है। तो सी आपके सम्मिलित नहीं है, तो सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट, मध्ययुगीन भारत के धार्मिक इतिहास के संदर्भ में सूफी संत निम्नलिखित में से किस तरह के आचरण का निर्वहन या निर्वाह करते थे? तो आपको याद रखना है ध्यान साधना और श्वास नियमन, ये सही है। एकांत में कठोर यौगिक व्यायाम, ये भी सही है। श्रोताओं में आध्यात्मिक हर्षोन्माद उत्पन्न करने के लिए पवित्र गीतों का गायन करते थे, तो ये भी सही है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सभी सही है, तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसी प्रकार से आईएएस क्वेश्चन पूछता है। भारत में सूफी मत के बारे में निम्नलिखित कथनों पर आपको विचार करना है, तो विचार कर लीजिए। सूफी संतों की मज़ारों पर जियारत के नाम से की जाने वाली जियारत यात्रा एक महत्वपूर्ण विशेषता है, ये सही बात है, एक महत्वपूर्ण विशेषता है। भारत में सूफियों के सर्वाधिक प्रभावशाली समूह चिश्ती थे, तो ये भी सही बात है, सर्वाधिक जो प्रभावशाली समूह थे वो चिश्ती थे, तो दोनों सही हो जाएगा। तो सही उत्तर क्या हो जाएगा? सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। हम लोग इस वीडियो में सूफी से संबंधित सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को कवर कर लिए हैं। अगर हाँ एक बात ये भी बता देते हैं आपको, कभी अगर कोई क्वेश्चन में कन्फ्यूजन आपको हो जाए तो आप लोग कमेंट करके तुरंत बताइएगा कि इस क्वेश्चन में कन्फ्यूजन है। ठीक है, तो उस अगर कोई और कोई क्वेश्चन में कन्फ्यूजन हो जाएगा तो उस प्रॉब्लम को सोल्व करने का हम प्रयास करेंगे, लेकिन कन्फ्यूजन कहीं होने का चांस ही नहीं होगा क्योंकि हम खुद ही उसे रिसर्च करके बनाते हैं। ठीक है, अगर जो चैनल पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन भी ऑन कर लीजिएगा कि जब भी वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। और आप लोग और भी वीडियो देख सकते हैं, और भी वीडियो जाके देख सकते हैं जो प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएगा। Thank you.